नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आप सभी ने मेरे राहु के राशि परिवर्तन के वीडियोस देखे होंगे, जिसमें मैंने तीन वीडियो बनाए थे। राहु के राशि परिवर्तन का दुनिया पर जनरल इफेक्ट क्या रहेगा, राहु के राशि परिवर्तन का स्पेसिफिकली भारत के ऊपर कैसा प्रभाव रहेगा और राहु के राशि परिवर्तन का आप सभी की राशियों पर किस तरह से प्रभाव पड़ेगा। आज हम बात करने वाले हैं यहां पर राहु के बाद केतु का राशि परिवर्तन भी साथ ही होने वाला है। जिस दिन राहु राशि परिवर्तन करते हैं उसी दिन केतु का भी राशि परिवर्तन होता है और केतु भी अपनी चाल के आधार पर चीजों के रिजल्ट निकालने की कोशिश करते हैं। राहु जो है वो वृषभ से मेष राशि में जा रहे हैं, जबकि केतु जो है वो वृश्चिक राशि से तुला राशि में आ रहे हैं। तो इसीलिए यहां पर कहीं ना कहीं कंफ्यूजन होती हुई दिखाई देगी आप सभी को। और ये चीजें ध्यान रखनी है कि राहु का ट्रांजिट अलग है, केतु का ट्रांजिट अलग है। राहु के रिजल्ट अलग हैं, केतु के रिजल्ट अलग हैं। यहां से हम स्पेसिफिकली बात करते हैं, सबसे पहले केतु के ट्रांजिट को समझते हैं, उसके बाद केतु का जनरल इफेक्ट देखेंगे और उसके बाद आने वाले वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि भारत के ऊपर और आपकी अपनी राशि के ऊपर कैसा प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई देता है। चलिए पहले बात कर लेते हैं यहां पर कि केतु कब ट्रांजिट करने वाले हैं। तो सेम केतु भी आपका ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 2022 को राशि परिवर्तन करेगा और केतु जब राशि परिवर्तन करेंगे तो वृश्चिक राशि से निकल के तुला राशि में प्रवेश करेंगे। तुला राशि का केतु कहां और कैसा रिजल्ट देगा? वैसे देखिए अभी करंट टाइम में अगर देखा जाए तो केतु जो है वो दो डिग्री पर बैठा हुआ है। दो डिग्री से नीचे यहां पर मतलब 2.4 अभी समथिंग चल रहा है और धीरे धीरे दो डिग्री के नीचे आने की कोशिश कर रहा है। विशाखा नक्षत्र और विशाखा नक्षत्र के चौथे चरण में केतु विराजमान है और केतु विशाखा नक्षत्र में ही ट्रांजिट करते हुए नजर आएंगे। तो ये एक कहीं ना कहीं प्लस पॉइंट है हमारे लिए। पॉजिटिव बात है कि गुरु के नक्षत्र में रहते हुए केतु का ट्रांजिट होगा और केतु तुला राशि में प्रवेश करते हुए नजर आएंगे। तुला राशि शुक्र का घर है और शुक्र के घर में केतु का आना अपने आप में एक बड़ा महत्व है। अब देखिए क्या कोइंसिडेंस है, अभी करंट टाइम में अगर देखा जाए तो राहु बैठे हुए हैं शुक्र के घर में, वृषभ राशि में, वृषभ का मालिक है शुक्र, और कुछ समय बाद केतु बैठ जाएंगे शुक्र के घर में और तुला राशि शुक्र का, शुक्र का घर है, तो इसीलिए बहुत इंपैक्ट आने वाला है। एंड शुक्र प्रधान कहीं ना कहीं दोनों ही ग्रह चल रहे हैं, क्योंकि शुक्र इनका लीडर है, शुक्र के अंदर ये दोनों काम करते हैं, तो इसीलिए तुला राशि पर बहुत ही ज्यादा इंपैक्ट देता हुआ नजर आएगा केतु का। अब केतु का इंपैक्ट तुला राशि पर जब बैठता है तो क्या रहता है उसको समझते हैं। दुनिया में किस तरह की घटनाएं घट सकती हैं उसको समझने की कोशिश करते हैं।
सबसे पहले तो केतु जब भी तुला राशि पर आते हैं तो तुला राशि पर बैठा हुआ केतु दुनिया में कहीं ना कहीं डिसबैलेंस दिखाता है, क्योंकि it's a centre of the chart. Centre of the chart में लूप अगर थोड़ा सा भी इधर उधर हो जाता है केतु का, केतु का जो डिग्री बिहेवियर रहेगा वो काफी ज्यादा चेंज रहेगा एंड उसमें बैलेंसिंग लेवल आने में बहुत समय लगेगा। मतलब कि ये तो कंफर्म है कि केतु की वजह से यहां पर कहीं ना कहीं दिक्कतें परेशानियां आ सकती हैं। आप सभी ने मेरा एक वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने बात करी थी रिसेशन की, कि कहीं ना कहीं रिसेशन आने के चांसेस दिखाई देते हैं। देर आर द इंडिकेशंस कि रिसेशन यहां पर 2023 तक एंट्री मार सकता है और थोड़ा सा क्राइसिस सिचुएशन क्रिएट हो सकता है। That is the main reason कि केतु जो है यहां पर रिसेशन की कहानी को लिख सकता है। केतु के पास वो पावर है यहां पर बैठे बैठे कि रिसेशन में यहां पर हम एंटर कर सकते हैं। केतु की वजह से बिजनेसेस में काफी ज्यादा अप एंड डाउन यहां पर देखने को मिलेगा। बहुत कम लोग रहेंगे जिनके बिजनेस को ये केतु सपोर्ट करता हुआ नजर आएगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल बताता हूं, अनिल अंबानी जी की जो कंपनी है रिलायंस, वो भी कहीं ना कहीं इसी फेयर में चल रही है और अभी डाउन ट्रेंड पर जाते हुए दिखाई दे रही है। आरबीआई उसकी आ, कहीं ना कहीं एक तरह से नीलामी या बोली कुछ ऐसा होने वाला है, आरबीआई अपने कब्जे में लेने वाला है, ऐसी कुछ बातचीत भी चल रही है यहाँ पर। एंड जैसे ही 15 मार्च निकलेगा ये स्थितियां और ज्यादा खराब हो सकती हैं उनके लिए। तो ये आपको एक पहले से बता रहा हूं कि ये होता है केतु का प्रभाव। केतु अच्छी खासी कंपनी को भी डाउन ट्रेंड पर ला करके अपने हाथ से आप गवा सकते हैं, इस तरह के काम केतु करवाता है। तो इसीलिए यहां पर आप सभी को बहुत ज्यादा सावधान रखना है। जो वो सभी लोग जो बिजनेस करते हैं, खासकर उन सभी लोगों के लिए जिनका पार्टनरशिप में बिजनेस है, उन्हें तो यहां पर काफी ज्यादा परेशानियां आ सकती हैं। देश और दुनिया में मैं बात कर रहा हूं, फिलहाल तो बड़े लेवल पे बात कर रहा हूं कि वो सभी लोग जो पार्टनरशिप में काम करते हैं उनके लिए बहुत सावधानी से समय निकालना है, नहीं तो केतु पार्टनरशिप में डिस्टर्बेंस देंगे ही देंगे और पार्टनरशिप ब्रेक होने के चांसेस यहां पर बनते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि दो देशों के बीच में संबंध खराब हो सकते हैं। दो देशों के बीच में संधि अगर किसी बात को लेकर के हुई है, किसी एक बात पे वो सालों से सहमत थे, सडनली वो आपका रूल ब्रेक हो गया और सडनली दोनों ही देश एक दूसरे के खिलाफ हो गए, तो इस तरह की चांसेस भी यहां पर बनते हुए दिखाई देते हैं। तो इसीलिए देशों के बीच में समझौतों का टूट जाना ये केतु यहां पर दिखाता है। साथ ही साथ बड़ी-बड़ी डील्स का फाइनलाइज होते होते खत्म हो जाना भी यहां पर केतु दिखाता है। तो इसीलिए केतु यहां पर बड़े लेवल पर नुकसान करता हुआ दिखाता है। साथ ही साथ पानी से रिलेटेड समस्याएं भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। पानी में जहाजों का डूब जाना, पानी में जहाजों में खतरा आ जाना, या फिर कार्गो, कार्गो प्लान, प्लान या फिर कार्गो जहाज, ये वो होते हैं जो सामानों को इधर उधर लेकर के चलते हैं। तो वो सभी जो सामानों की अदला बदली होती है, सामानों को इधर से उधर ले जाते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम स्पेसिफिकली, उस पर काफी ज्यादा प्रभाव पड़ता हुआ नजर आता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम पर काफी ज्यादा प्रभाव पड़ता हुआ नजर आता है और इसीलिए बहुत सावधानी से आपको ट्रांजिट करना चाहिए सामानों का, नहीं तो उसमें दिक्कतें परेशानियां ज्यादा होते हुए दिखाई देती है।
साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो केतु का जो ट्रांजिट रहने वाला है, इस केतु के ट्रांजिट में आप सभी को लाइक जो जनरल अगर हम बिहेवियर की बात करें यहाँ पर, तो परेशानियां तो रहेंगी ही रहेंगी, रिलेशनशिप में भी आपको काफी ज्यादा अनस्टेबिलिटी दिखेगी एंड उसके कारण से भी आप बहुत ज्यादा अच्छा महसूस ना करें तो इसके चांसेस यहाँ पर बिल्कुल क्लियरली बन सकते हैं। इसी के अलावा एक गुस्सा, अग्रेशन, असंतोष, डिससेटिस्फैक्शन, ये सारी चीजें आपके अंदर देखने को मिलेंगी। धीरे धीरे आप कहीं ना कहीं अपने ही काम को लेकर के परेशान होते जाएंगे, स्ट्रेस लेवल बढ़ सकता है, इसके चांसेस डेफिनेटली यहां पर दिखाई देते हैं। तो माहौल कुछ इस तरह से क्रिएट होगा, एनवायरनमेंट कुछ इस तरह से क्रिएट होगा कि कुछ इस तरह की चीजें आपको होते हुए देखने को जरूर मिलेगी। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो कहीं ना कहीं जो आपकी गवर्नमेंट रहेगी या जो बड़े लीडर्स होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा परेशानी रहेगी, उनका जनता के साथ विरोधाभास हो सकता है और इसमें महिलाओं का इस्तेमाल किया जा सकता है, या फिर ये कहूँ कि महिलाओं को भी किसी न किसी आंदोलन में इन्वॉल्व किया जा सकता है या महिला लीडर बनकर के आगे उभरे, वो भी पॉसिबल है। इसी बीच में महिलाओं को कोई बड़ा सम्मान भी मिल सकता है, इस बात को भी विशेष ध्यान दीजिएगा कि महिलाओं को काफी ज्यादा बेनिफिट भी मिल सकते हैं और महिलाओं को काफी ज्यादा नुकसान भी हो सकता है। तो दोनों ही एंगल पे यहां पर फीमेल एलिमेंट थोड़ा सा ज्यादा रहेगा, इसीलिए महिलाओं को बहुत सचेत रह करके बहुत सावधानी से आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। सही डायरेक्शन रहेगा, रास्ता अच्छा मिलेगा और डेफिनेटली यहां पर अच्छी सक्सेस आपको देखने को मिलेगी। तो इसलिए केतु के इस ट्रांजिट की वजह से आप देखिएगा कि महिलाओं को बड़ी उपलब्धियां मिलते हुए भी दिखाई देती है इस साल में। आने वाला समय जो रहेगा वो कहीं ना कहीं फायदा देता हुआ जरूर नजर आता है, तो ये एक बहुत अच्छी चीज रहेगी। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो इंटरनेशनल मार्केट में काफी ज्यादा फ्लक्चुएशन होने वाला है, इकोनॉमिकली बहुत ज्यादा अप एंड डाउन ये केतु दिखाने वाला है और डेफिनेटली केतु के इस ट्रांजिट की वजह से आप देखिएगा कि कुछ नेगेटिव एक्टिविटीज ज्यादा रहेगी, जैसे कि स्मगलिंग हो गया, ड्रग्स हो गया, इस तरह की एक्टिविटीज ज्यादा रहेगी और इस तरह की एक्टिविटीज को के कारण से प्रशासन, पुलिस, ये सभी काफी ज्यादा अफरा तफरी वाला माहौल रहेगा और चीजों को निकाला जाएगा, स्कैंडल्स खुलेंगे, ओपन होंगे, काफी सारी इस तरह की घटनाएं इस समय में घटते हुए नजर आती है। और साथ ही साथ भ्रष्टाचार थोड़ा सा बढ़ेगा और भ्रष्टाचार को रोकने के लिए भी कुछ नए नियम निकाले जाएंगे, कोर्ट की तरफ से कुछ नए कानून बनाए जाएंगे, ये भी कहीं ना कहीं यहां पर दिखाई देता है। तो ओवरऑल देश और दुनिया में काफी ज्यादा इंपैक्ट यहां पर होता हुआ दिखाई देता है। इस पूरे सर्कल में अगर हम बात करें तो ज्यादातर चीजें जो है वो कहीं ना कहीं प्रभावित करेंगी अमेरिका की तरफ, कनाडा की तरफ और यूके की तरफ ज्यादा चीजें देखने को मिलेंगी। कुछ इस डायरेक्शन में आप देखिएगा। एंड साथ ही साथ केतु के ट्रांजिट का मेन प्रभाव जो पड़ेगा ये आपका अफगानिस्तान, तालिबान और सऊदी की तरफ भी पड़ता हुआ नजर आएगा। कुछ नई न्यूज, कुछ नए नियम, कुछ सडन चेंजेस सऊदी की तरफ से देखने को मिलेंगे, यूएई की तरफ से, एंड कुछ नए रूल्स बन सकते हैं, इसके भी चांसेस यहाँ पर क्लियरली दिखाई देते हैं। वीज़ा में भी चेंजेस हो सकते हैं, वीज़ा में भी नए बदलाव आ सकते हैं, तो इसीलिए लोगों को ट्रैवल करने में थोड़ी सी परेशानियों का सामना करना पड़े, वो भी यहाँ पर पॉसिबल दिखाई देता है। तो केतु का जो ये ट्रांजिट है ये आने वाला डेढ़ साल रहने वाला है और आने वाले से 1.5 ईयर में there are lot of fluctuation, lot of changes will see in front of us and ये बहुत बड़ा मूवमेंट होने वाला है। बिकॉज अब आप देखिएगा राहु का जो ट्रांजिट है उसका वीडियो और केतु के ट्रांजिट का वीडियो सिमिलर साथ में देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि किस तरह की घटनाएं राहु करेगा, किस तरह की घटनाएं केतु करेगा, कहां पर किस घटना का इंपैक्ट ज्यादा रहेगा और किस तरह की चीजें निकल के बाहर आएंगी। तो उसमें आपको सारी जानकारी समझ में आ जाएगी कि आने वाला समय दुनिया के लिए कैसा जाने वाला है। दुनिया को बहुत संभल के रहने की जरूरत है, बिकॉज जब जब केतु तुला राशि में आते हैं तब तब कहीं ना कहीं बीमारियां, परेशानियां, मानसिक बीमारी बेसिकली, क्योंकि स्ट्रेस लेवल बढ़ता है, तो बीमारियों में मानसिक बीमारियां और वर्कलोड स्ट्रेस ज़्यादा होने के कारण से परेशानियां भी ज़्यादा होती हैं। और कुछ नई चीज़ें अच्छी होती हैं तो कुछ चीज़ें खराब भी होती हैं, because Ketu comes with the plus and the minus, but Ketu comes with the hope always. तो डेफिनेटली सारे रास्ते बंद होने के बाद भी कोई एक रास्ता खुला रहेगा ही रहेगा और वो ही आपको ढूंढने की कोशिश करनी है। तो उम्मीद करूंगा कि केतु का ये ट्रांजिट दुनिया में अच्छे रिजल्ट लेकर के आए, बहुत ज़्यादा खराब रिजल्ट लेकर के ना आए और चीज़ों को अच्छा करने की ही कोशिश करे। बट डेफिनेटली उसका जो बेसिक नेचर है वो वो करेगा ही है। तो इसीलिए कुछ बड़े बड़े रिलेशनशिप्स ब्रेक हो सकते हैं, कुछ बड़ी बड़ी पार्टनरशिप्स ब्रेक हो सकती हैं, कुछ बड़े बड़े बिजनेसेस में काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े लॉसेज हो सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें पैटर्न है उसका, वो वो करेगा ही करेगा। साथ ही साथ किसी महिला को कोई बड़ा अचीवमेंट मिल सकता है, कोई बड़ी महिला किसी बड़े पद पर जा सकती है, तो वो भी यहाँ पर पॉसिबल दिखाई देता है, वो भी आपको ज़रूर होते हुए दिख जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा एंड आने वाले समय में मैं आपको ज़रूर अगला वीडियो दूंगा जिसमें केतु के राशि परिवर्तन का भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा और आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा वो भी आपको मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।